मद्धिप्रदेश में पड़े चापों को लेकर अब राश्ट्री स्तर पर सियास चुरू हो गई एक तरफ धानमंत्री नरेन मोदी इसे चुनावी मुद्दा बनाकर कॉंग्रिस को घेर रहे हैं देखे यह रिपोर्ट अब राज जिस सरकार भी जवाबी हमले की तैयारी कर रही है दरसल आएकर विफाग ने अलग अलग शहरों में छापे मारे थे जिसमें सीएम के करीबी अफसर उनके रिश्टेदार और सत्ता की गलियारों का बड़ा लाइजनर शिकंजे में कसे थे भोपाल में इसी लाइजनर के पास से करोडों की रकम बरामद होने के बाद सवाल उठने लगे थे ऐसे में कॉंग्रेस ने पहले तो यही सफाई पेश की कि ये सब मोदी के इशारे पर किया जा रहा है ताकि चिनाफ के मुद्धों को डायवट किया जाए कॉंग्रेस ने साफ कहा कि मध्धि पृदेश की कमलनात सरकार को बदनाम करने के लिए ये चाल चली गए लेकिन जब ये बात लोगों को हजम नहीं हुई तो फिर कॉंग्रेस ने भी जवाबी हमले की तैयारी कर ली और छापे के बदले एफ आई आर का अस्तर बाहर निकाला हाला कि अब तक खुद कॉंग्रेस पूर्व की शिवराज सरकार के कारिकाल के कई घोटालों की जाच के लिए पहल करती नहीं दिखी थी लेकिन ताजा मामले के बाद ये लाजमी हो गया था और इसलिए अब उन घोटालों की फाइलों को खोला जाएगा जिनकी जाच का दिखावा भर चलता रहा या चल रहा है लेकिन एक भी घोटाले की जाच अंजाम तक नहीं पहुँच पाई आईए आपको बताते हैं कि वो कौन कौन से घोटाले हैं जिनकी जाच ठंडी पड़ गई थी E-Tender घोटाला सबसे बड़े E-Tender घोटाले की जाच लंबे समय से अठकी है ततकालिन प्रमुक सचिव मैप आईटी मनीश रस्तोगी ने E-Tender घोटाला पकड़ा था जल निगम के तीन हजार करोड के तीन टेंडर में पसंदीदा कमपनी को काम देने के लिए टैंपरिंग की गई थी इसके जाच तीन हजार करोड से बढ़कर असी हजार करोड के टेंडर तक चली गई बीते साल जून में EOW ने प्राथमी की दर्ज की थी दो महीने पहले रिपोर्ट आने के बाद अब एक या दो दिन में EOW FIR दर्ज कर देगी वेबसाइट घोटाला पिछली सरकार में फर्जी वेबसाइट को करोडों के विग्यापन दिये जाने का मामला उठा था ततकालिन विधायक बाला बच्चन ने विधान सभा में सवाल उठाए थे इसकी EOW में जान चल रही है जिस पर केस दर्ज हो सकता है माखनलाल यूनिवर्सिटी में भरती घोटाला M.C.U. में भाजबस सरकार के दोरान संभी से जुड़े कारिकरताओं को एहम पदों पर बठाया गया कई नियुक्तियां विवादों में रही पूर्व कुलपती वी के कुठ्याला की कारिकाल में आर्थिक गडबडी की शिकायते होई इसके जांच के लिए कमेटी बनाई गई जिसने गडबडी पाई F.I.R. होना तैहे सांसद निधी प्रदेश में सांसद निधी के मनमाने तरीके से खर्च की शिकायत लोकाइक्त और E.O.W. में की गई कुछ भाज़पा सांसदों ने सांसद निधी को नियमों के परे जाकर खर्च करा था E.O.W. की जांच में F.I.R. दर्ज करने लायक सबूत है दरसल कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र में इन घोटालों समेत व्यापंग घोटाले को मुद्दा बनाते हुए निश्पक्ष जांच की बात कही थी साथ ही दोशियों को ना बक्षने का भी ऐलान किया था लेकिन सरकार बने के चार महिनों के बाद भी कॉंग्रेस ने इन घोटालों का जिक्र नहीं छेड़ा नहीं मामलों में सक्ती के कोई संकेत दिये थे इधर बीजेपी ने जैसे ही आई करके चापों को भुनाना शुरू किया तो कॉंग्रेस का गुस्सा बढ़ना लाजमी था मंगलवार को पी ए मोदी ने चिनाबी सभा के दौरान इन चापों का जिक्र करते हुए कॉंग्रेस पर जम कर फ्लास निकाली चुके हैं बड़े बड़े लोगों के बंगलों से कैसे करोड़ों का काला धान इधर से उदर हुआ इसके सबूत आज सामने खड़े है मारे डर के कुछ राग दरबारी कल तो किसी के यहां से रुपियत पड़े तो कॉंग्रेस के इस परिवार के खासम खास वहां पहुँच गए पैसे जब तनों हो सरकार वापी चली जाए दबाव डालने लगे दादागीरी करने लगे लेकिन कैमेरा वाले जब फोटो निकालने लगे तो मूँ पे रुमाल बांद करके भाग गए साथ क्यों प्रस्ताचारी वो काम है जो कॉंग्रेस सब्ता में आने के बाद पूरी इमान दरी से प्रस्ताचार का काम करती है वो कभी अपने टकोसला पत्र में प्रस्ताचार की बात नहीं लिखती है लेकिन सरकार माने के वार सबसे पहले ये रूपिये मारने का ही काम करती है इधर मुख्यमंतरी कमलनाथ ने चिंदवाड़ा में नामांकन भरने के बाद छापों पर जवाब दिया उन्होंने कहा कि तीन दिन से उन्हें दबाने की कोशिश की जा रही है लेकिन मैं मोदी जी को बोलना चाहता हूँ कि मेरे राजनितिक करियर में आज तक मैं किसी से न ड़रा और न दबा हूँ कमनात को कैसे दबाने का प्रयाद करने मैं कह दू मोदी जी को आप ये प्रयाद करने है मेरे राजनिते जीविन में मिजे कोई दबा ने पाया मोदी जी जन्ता समझते है देश की जन्ता समझते है कि आप किस लिए करने है देश की जन्ता समझते है जाहिर सी बात है मोदी के हर भाशन की लिस्ट में ये मुद्दा जड़ गया है और वे चाहे किसी राज़ में जाएं मध्यप्रदेश के इन छापों का जिक्र जरूर करेंगे आखिर तीन राज़ों में मिली हार की खीज को बीजेपी ने इस तरहे मिठाने की कवायद शुरू करती है उधर कॉंग्रेस भी अब नर्मी बरतने के मूड में नहीं है जाहिर सी बात है मामला केवल जाच तक सीमित नहीं रहेगा बलकि अब कमर के नीचे वार करने की कोशिश भी हो सकती है खैर अच्छी बात यही है कि दोनों इसी तरहे एक दूसरे के घुटाले उजागर करें एक दूसरे की पोल खोलें जाच भी करें और इमानदारी से दोशियों को सजा भी दिलवाएं लेकिन बात सिर्फ बदला लेने तक सीमित न रह जाए बलकि रिश्टा चार की जड़ पर प्रहार करने की कोशिश होनी चाहिए विरो रिपोर्ट पत्रिका टीव